आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
नमस्कार, ये है हमारा आज का सवाल। आइए इसे हल करते हैं। तीन मीटर गुणे चार मीटर बोर्ड पर छः वर्ग मीटर का आयताकार क्षेत्र इस प्रकार पेंट करना है कि उसके सभी ओर एक समान चौड़ाई का किनारा बचा रहे। किनारे की चौड़ाई क्या होनी चाहिए? तो आइए दोस्तों इस सवाल को हम हल करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम एक बोर्ड बना लेंगे। बोर्ड कुछ इस प्रकार बना लेंगे और इसके अंदर दोस्तों जो क्षेत्रफल हमें पेंट करना है उसको हम इस तरीके से बना लेंगे। इस क्षेत्र को हमें पेंट करना है। इस क्षेत्र को दोस्तों पेंट करना है जो अंदर का क्षेत्र है, ये क्षेत्र हमें पेंट करना है और इसके चारों तरफ समान चौड़ाई का क्षेत्र छूटना चाहिए। इस छूटे हुए क्षेत्र की चौड़ाई बतानी है। मान लीजिए दोस्तों ये x है, इधर चौड़ाई, और इस तरफ भी ये x है, और यहाँ पर भी दोस्तों ये x है, और इधर भी ये x है। चारों तरफ हमने माना चौड़ाई, माना छूटी चौड़ाई, छूटी चौड़ाई बराबर x मीटर। तो आइए दोस्तों इसका मान निकालते हैं हम। इसका बोर्ड की लंबाई और चौड़ाई दी हुई है दोस्तों चार मीटर और छः मीटर, चार मीटर और तीन मीटर। तो इसकी लंबाई हो गई दोस्तों ये चार मीटर और इसकी ये चौड़ाई हो गई दोस्तों तीन मीटर। ये हो गई इसकी लंबाई और चौड़ाई। तो ये दोस्तों ये जो अंदर क्षेत्र जो आयताकार पेंट करना है इसकी लंबाई क्या बचेगी? ये पूरी लंबाई चार थी, इस चार में से एक तरफ एक्स घटा, एक तरफ एक्स घटा, तो चार ऋण दो एक्स इसकी लंबाई बची। इसी तरीके दोस्तों इसकी चौड़ाई क्या बचेगी? ये पूरी चौड़ाई तीन है तो तीन, इसमें से दोस्तों एक्स इधर घट गया, एक्स इधर घट गया, तो तीन ऋण दो एक्स। और दोस्तों इस आयताकार क्षेत्र का हमको क्षेत्रफल दिया हुआ है छः वर्ग मीटर। तो दोस्तों अंदर के क्षेत्र का, अंदर के क्षेत्र का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा दोस्तों? लंबाई गुणे चौड़ाई, आयत के क्षेत्रफल का सूत्र होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, यानी कि लंबाई हो गई चार ऋण दो एक्स, इसको थोड़ा नीचे लिखेंगे दोस्तों, ये हो जाएगा चार ऋण दो एक्स गुणे में तीन ऋण दो एक्स बराबर में हमको दिया हुआ है दोस्तों सवाल में छः वर्ग मीटर है, छः वर्ग मीटर। इसको हम ऐसे लिख लेंगे, इसको हल करेंगे दोस्तों, ये हो गया, हो जाएगा चार तिहाई बारह, फिर चार दूनी आठ एक्स, फिर दो तिहाई छः एक्स, उसके बाद दोस्तों ऋण ऋण धन हो जाएगा दो दूनी चार एक्स की घात दो बराबर में छः। ये दोस्तों हो जाएगा चार एक्स की घात दो, आठ छः चौदह एक्स, और यहाँ से दोस्तों बारह में छः गए छः, ये हो जाएगा दोस्तों बराबर ज़ीरो। इस समीकरण को हम, इस द्विघात समीकरण को हल करेंगे, ये हो जाएगा दोस्तों चार एक्स की घात दो, चौदह एक्स को तोड़ेंगे तो ऋण बारह एक्स ऋण दो एक्स, ताकि बारह दूनी चौबीस और छः चौको चौबीस, धन छः बराबर में ज़ीरो। यहाँ से हम चार एक्स बाहर ले लेंगे तो यहाँ बचेगा एक्स ऋण तीन, और यहाँ से ऋण दो बाहर ले लेंगे तो यहाँ बचेगा एक्स ऋण तीन। इसको दोस्तों हम आगे हल करेंगे तो एक ब्रैकेट में बन जाएगा हमारा एक्स ऋण तीन और दूसरे में बन जाएगा दूसरे कोष्ठक में चार एक्स ऋण दो बराबर में ज़ीरो। अब यहाँ से दोस्तों हम एक्स के मान निकालेंगे तो यहाँ से एक मान हो जाएगा एक्स बराबर एक्स ऋण तीन बराबर ज़ीरो करेंगे अलग से, तो यहाँ हो जाएगा दोस्तों एक्स बराबर तीन और दूसरा मान निकालेंगे तो ये हो जाएगा चार एक्स ऋण दो बराबर ज़ीरो करेंगे, ये एक्स है दोस्तों, तो यहाँ से एक्स हो जाएगा दो बटे चार यानी कि एक बटे दो बराबर में ज़ीरो दशमलव पाँच मीटर। तो आइए दोस्तों देखते हैं कि x का कौन सा मान संभव हो सकता है। हम देखते हैं कि दोस्तों इसकी पूरी की चौड़ाई तीन मीटर है और जिसमें से x मीटर इधर घट रहा है, x मीटर इधर घट रहा है, तो बीच में ये क्षेत्र बच रहा है तीन एक्स ऋण दो चौड़ाई का। तो अगर दोस्तों हम x का मान तीन मान लेंगे, x का मान अगर हम तीन मान लेंगे तो तीन में से दो एक्स कैसे घटेगा, दो एक्स का मान छः हो जाएगा, तीन में से छः घटेगा तो ऋणात्मक मान आएगा और ऋणात्मक मान संभव नहीं हो सकता है किसी भी चित्र के लंबाई या चौड़ाई के लिए। तो इसलिए दोस्तों x का मान हमारा एक बटे दो यानी कि जीरो दशमलव पाँच वाला सही होगा। ये दोस्तों मान सही नहीं होगा x का, इस सवाल के लिए ये सही x का मान। आइए देखते हैं किस विकल्प में चौड़ाई x दी हुई है। X बराबर हमने निकाल लिया जीरो दशमलव पाँच मीटर, ये दिया हुआ है दोस्तों बी विकल्प में, ये सही उत्तर है। धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।